Hello friends, welcome back to Vugolkotha. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए एक ज़रूरी विषय लेकर के आई हूँ जो आप लोगों का सिलेक्शन DAV में करने में बहुत ही हेल्प करेगी, क्योंकि DAV selection process में इंटरव्यू का राउंड टू जो होता है वहाँ पे मैनेजमेंट एंड प्रिंसिपल सर और मैडम वहाँ पे इंटरव्यू लेते हैं और वहाँ पे बहुत ही एक कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है कि why do you want to work in DAV। ये कॉमन क्वेश्चन बहुत ही पूछा जाता है, बट आप लोगों का आंसर बहुत ही यूनिक होनी चाहिए, इसलिए मैं इस वीडियो को आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ठीक है, तो ये आप लोगों का नेक्स्ट जो सिलेक्शन uh, प्रोसेस है DAV का, DAV का रिक्रूटमेंट की फॉर्म फिलअप आप लोग कर चुके होंगे, बहुत सारा रिक्रूटमेंट uh, की अपडेट आ रही है भी DAV से। ठीक है, तो आप लोग जानते ही होंगे कि DAV का सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही स्टैंडर्ड होती है, बहुत ही स्टैंडर्ड वे में टीचर्स को इवालुएट किया जाता है। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा ठीक से, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों के लिए ये बेनिफिशियल रहेगा। तो जो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बताया, why do you want to work in DAV, तो इसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते। तो दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है कि WHY DAV, ये question as per the perspectives of students भी पूछा जा सकता है कि एक स्टूडेंट क्यों पढ़े DAV स्कूल में, क्यों चूज करे DAV स्कूल, इतना स्कूल है, इतना प्राइवेट स्कूल्स है, तो DAV, DAV ही क्यों चूज करे, ये भी एक टीचर के लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है कि जिस स्कूल में एक टीचर काम करना चाहते हैं तो वो स्कूल स्टूडेंट लोगों के लिए कितना बेनिफिशियल है, कितना टीचिंग ओरिएंटेड है, लर्निंग ओरिएंटेड है। ये एक टीचर का बहुत ही फ़र्ज़ बनता है कि एक स्कूल, जिन स्कूल में एक टीचर काम करना चाहते हैं तो वो स्कूल एक स्टूडेंट के लिए कितना मायने रखते हैं। तो इसलिए according to the perspective of student भी ये क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जा सकता है और एज अ टीचर आप लोगों को भी पूछा जा सकता है कि why do you want to work in DAV। ठीक है, ये दोनों पर्सपेक्टिव में आप लोगों को ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि why students read और study in DAV school, just mention your और just elaborate your view, view point, ये पूछा जा सकता है दोस्तों। बट ये तो पूछा ही जाता है कि why do you want to work in DAV as a teacher, ये पूछा ही जाता है। बट स्टूडेंट के बारे में भी, स्टूडेंट के पर्सपेक्टिव आप लोगों के लिए क्या है, एज अ टीचर आप लोग क्या सोचते हैं कि DAV स्कूल कितना इम्पोर्टेंट है स्टूडेंट्स लोग के लिए, तो तब आप बता सकते हैं कि आप लोगों का आंसर इंटरव्यू में हर वक्त आप लोगों का आंसर ऑनेस्ट एंड रियलिस्टिक होनी चाहिए। कोई भी इमेजिनेटिव आंसर्स आप लोग नहीं देंगे, ओनली रियलिस्टिक देंगे। ये आप लोग बता सकते हैं कि DAV is the best school for its high result every year and it is ranked among the high level school as compare to the other school. And in this uh, as as this institution child learn and grow in a holistic environment along with all types of teaching learning material and teaching tools. आप लोग अगर आप लोगों को पूछा जाए कि इतना क्या खास बात है स्कूल पे, तो भी आप लोग ये बता सकते हैं कि DAV एक सिर्फ एक स्कूल ही नहीं है, कि DAV is not only a school but it's a heritage, a foundation also. A child can learn many and more beside their studies and syllabus. DAV provides a child quality education equivalent to any school of CBSE pattern along with sports and curricular co-curricular activities. ये आप लोग बता सकते हैं according to the perspective of student. तो एक स्टूडेंट क्यों पढ़े DAV में, ये ही आप लोगों के लिए काफ़ी है कि आप लोग ये बहुत ही अरेंज करके ठीक ठाक अप्रोच दे करके बताए, क्योंकि इंग्लिश में फ्लुएंसी होना आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। आप लोग हो सके तो नोट कर लीजिएगा जो मैंने पॉइंट्स आप लोगों को बताया है, ठीक है। तो रियलिस्टिक आंसर आप लोगों को देनी पड़ेगी। और ये भी आप लोगों को पूछा जा सकता है कि when DAV was found, ये भी पूछा जा सकता है आप लोगों को कि Dayanand Anglo Vedic Trust and Managing Society कब बनी थी, uh, क्यों आया था। तो तब आप बता सकते हैं कि Dayanand Anglo Vedic Trust and Managing Society came into existence in 1886 to realize the prophetic vision of the great philosopher Maharishi Dayanand Saraswati. ये आप लोगों को बताना ही पड़ेगा, महानंद महर्षि दयानंद सरस्वती के बारे में आप लोगों को बताना ही पड़ेगा, इनका नाम आप लोगों को मेंशन करनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो DAV का मोटो क्या है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसके बारे में मैं बहुत सारा वीडियोस बना चुकी हूँ DAV related question pattern selection process के बारे में। आप लोग DAV EXAM TIPS करके जो प्लेलिस्ट बनाया हुआ है वहाँ पे जा करके चेक कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों के लिए 100% बेनिफिशियल होगा DAV में सिलेक्शन होने के लिए। वो सारा वीडियोस आप लोगों के लिए बहुत ही बेनिफिटेड रहेगा दोस्तों। तो अगर आप लोग बताएं कि DAV is very reputed institution so that students should read in this school, और DAV is very reputed institution that's why I want to work in DAV, but ये थोड़ा इनकम्प्लीट आंसर रहेगा। तो आप लोग ब्रीफली कह सकते हैं कि DAV is very reputed institution अगर कहें उन लोग कि क्यों रेप्यूटेड है, तो आप लोग बता सकते हैं कि it has played a significant role in educational and cultural rejuvenation of India. ठीक है, तो इंडिया का जो सिग्निफिकेंस है वो आप लोगों को बतानी पड़ेगी। इंडिया में डीएवी का जो सिग्निफिकेंस है कि it has played a significant role in educational and cultural rejuvenation of India. DAV provides also education that is unique synergy of values from Vedas and modern education methodologies and technologies. ये आप लोगों को पता नहीं पड़ेगी। तो ये ये तो गया स्टूडेंट की बात। तो अब अगर हम लोग आए कि why do you want to work in DAV school, तो आप लोग बता सकते हैं, ये सारा बात भी आप लोग बता सकते हैं कि DAV is very reputed institution, it has played a significant role in educational and cultural rejuvenation of India. India में डीएवी का इंपॉर्टेंस ज़रूर बताइएगा आप लोग। एंड uh, ये वैल्यूज प्रोवाइड करता है from Vedas and modern education methodologies and technologies. ठीक है, ये आप लोग बता सकते हैं। और सबसे ऊपर की बात है कि आप लोग ये ज़रूर बताएं कि moreover DAV provides a good future for teachers also. It develops teachers' skill and provides a great platform to use ICT-oriented smart classes to enrich the teaching learning environment. ये आप लोगों को इंक्लूड करनी ही पड़ेगी, ठीक है। एंड आप लोग ये भी कह सकते हैं, बहुत रियलिस्टिक अगर आप लोग आंसर देना चाहते हो, आंसर देनी पड़ेगी आप लोगों को कि अगर आप लोगों को समय दिया जाए, टाइम दिया जाए आंसर देने के लिए, तो आप लोग ये इंक्लूड कर सकते हो कि and also DAV provides unique allowances like PF gratuity as well as teachers future security. जो अदर्स जो अदर्स जो नॉन गवर्नमेंटल जो इंस्टीट्यूशन होता है तो वहाँ पे पीएफ ग्रेचुइटी का um, सुविधा नहीं मिलता है। बहुत ही कम प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे पीएफ ग्रेचुइटी का सुविधा मिलती है दोस्तों। एंड डीएवी सबसे बड़ी इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे पीएफ ग्रेचुइटी का सुविधा दिया जाता है और यहाँ पे परमानेंट होने की भी एक चांसेस, बहुत ही बढ़िया चांसेस होती है। कुछ ईयर्स के वो एक वन टू टू ईयर्स तक आप लोगों को परमानेंट भी किया जाता है according to your performance, class controlling, managing power. ठीक है, तो इसके हिसाब से आप लोगों को परमानेंट भी किया जाता है। And as compare to other non governmental institution, DAV is best because it provides it also provides systematic payment which is uh, obviously uh, more than other non-governmental institution. So I eagerly want to work in DAV. ये आप लोग इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। तो मेरा जो नॉलेज है, एक्सपीरियंस है, आप लोगों को मैंने शेयर किया आप लोगों के साथ, ठीक है। तो अगर कुछ एरर्स रहा तो मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके, एंड अपना एक्सपीरियंस जो भी है आप लोगों के साथ भी ये क्वेश्चन पूछा गया था या नहीं, आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। एंड मेरा जो नॉलेज है मैं आप लोगों के साथ शेयर किया, एंड इन फ्यूचर भी मैं आप लोगों के साथ ऐसी टाइप की टीचिंग मेथडोलॉजीज एंड आइडियोलॉजीज के ऊपर कुछ क्वेश्चंस मैं शेयर करूंगी जो मैं भी फेस कर चुकी हूँ इंटरव्यूज़ पे। मेरा नॉलेज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एंड एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगी। और ये सारा जो टिप्स है दोस्तों, ये आप लोगों का सिलेक्शन प्रोसेस में बहुत ही काम आए, आएगा। आप लोग हो सके तो ये सारा नोट्स आप लोग कॉपी पे लिख करके रख दीजिएगा, क्योंकि इंग्लिश में फ्लुएंटली आप लोगों को बताना है ये सब। अगर आप लोग इंग्लिश में फ्लुएंट बात नहीं कर पाते हो तो ज़रूर मिरर के सामने आप लोग प्रैक्टिस ज़रूर करना। ये सारा जो भी मैंने बताया आप लोगों को वन बाय वन पॉइंट करके आप लोग नोट कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, ज़रूर आप लोगों का फीडबैक कमेंट करके बताइए और फ्यूचर में भी मैं इस टाइप का वीडियोस लेकर के आऊँगी। अच्छे से प्रिपरेशंस लेते रहे दोस्तों। Best of luck all of you. धन्यवाद।